ये क्लास ट्वेल्थ की SOCIOLOGY का चैप्टर है seven, Social Influence and Group Process. इसमें ये है part fourth, cooperation and competition. Behavior in most social situations are characterized by either cooperation and or competition. हमारा जो बिहेवियर है, हमारे कुछ भी होगा सोशल सिचुएशन, उसमें दो टाइप का ही होगा, या तो कोऑपरेट करेंगे हम या हम कम्पीट करेंगे, या मतलब हमारा बिहेवियर Cooperation वाला होगा या Competition वाला होगा। अगर हम किसी भी सोशल सिचुएशन में हैं तो मतलब कोई ना कोई तो चाहिए ना कोऑपरेट करने के लिए या Competition करने के लिए, तो सोशल वो स्ट्रक्चर हो जाएगा। तो सोशल सिचुएशन में हमारा बिहेवियर आइदर Cooperation और Competition, इन दोनों में से कोई एक होगा। When group work together to achieve shared goal, जब ग्रुप के मेंबर एक साथ काम करते हैं किसी गोल को अचीव करने के लिए, तो मतलब उसमें हो गया cooperation. When groups work together to achieve shared goal, we refer to its cooperation. The reward in cooperative situations are group reward and not individual reward. जो Cooperation या कोऑपरेटिव सिचुएशंस हैं उसमें सारे ग्रुप मेंबर साथ मिलकर काम कर रहे हैं, तो जो भी रिवॉर्ड मिलेगा, जो भी इनाम मिलेगा, जो भी रहेगा उनके लिए बेनिफिट, वो सभी के लिए रहेगा, किसी एक इंडिविजुअल के लिए नहीं रहेगा। तो Cooperation का मतलब ये है कि ग्रुप एक्टिविटी है, इसमें एक इंडिविजुअल तो है नहीं, मतलब कई सारे इसमें इन्वॉल्व हैं, तो कई सारे मिलके एक टारगेट को अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर उस टारगेट को अचीव करने के से कोई भी अगर बेनिफिट हो रहा है तो वो सभी को हो रहा है। When members try to maximize their own benefit, जब इंडिविजुअल खुद के बेनिफिट पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, ग्रुप के ग्रुप के बेनिफिट से ज़्यादा वो खुद के लिए ज़्यादा सोचते हैं। And work for the realization of self interest, competition is likely to result. देखो Cooperation जब तक होगा जब तक एक कॉमन गोल है और हर कोई उसे अचीव करने की कोशिश कर रहा है, टारगेट को पूरा करने की कोशिश कर रहा है। बट जब सेल्फ इंटरेस्ट ज़्यादा होगा, खुद के फ़ायदे की चीज़ें ज़्यादा सोची जाएंगी, तो Competition वाली फीलिंग उसमें आई जाएगी। Realization of self interest, competition is likely to result होगा क्या फिर Competition होगा। Social groups may have both competitive as well as cooperative goals. Social groups में दोनों ही फीलिंग होगी, कहीं कहीं Cooperation होगा, कहीं कहीं Competition होगा, एक चीज़ तो हो नहीं सकती।
Competition between individuals within a group may result in conflict. अगर Competition है तो कन्फ्लिक्ट भी हो सकता है। Competition हो रहा है मतलब किसी दोनों ग्रुप किसी एक चीज़ को पाने की कोशिश कर रहे हैं तो दूसरे तो एक दूसरे से वो एक दूसरे से बाकी बातों में वो एग्री नहीं करेंगे, करते तो एक साथ ही कर लेते वो, तो कहीं ना कहीं इनमें कन्फ्लिक्ट होगा। कन्फ्लिक्ट मतलब एक दूसरे की बातों को छोटा करना या उन्हें गलत साबित करना। एंड डिसहारमनी, हारमोनी का उल्टा है डिसहारमनी, मतलब उसमें भेदभाव आपस में वो नहीं रहेगा कि एक दूसरे का भला चाहने वाली feeling. Competition between groups may increase within a group cohesion and solidarity. Competitive goals are set in such a way that each individual can get his or her goal only if others do not attain their goals. Competitive goal का मतलब यह है कि उसे अचीव कोई एक ही कर पाएगा। Each individual can get her or his goal only कब, if other do not attain their goal. अगर दूसरे को चीज़ नहीं मिली है तो वही पहले को चीज़ मिल सकती है। मतलब पहले को चीज़ मिल गई, इसका मतलब ये है कि सेकंड वन को वो चीज़ नहीं मिलेगी, तो वो गोल या वो टारगेट नहीं मिलेगा। Cooperative goal is one in which each individual can attain their goal only if other members of the group also attain the goals. Competitive goals में तो एक ही ग्रुप को वो एक ही मेंबर को चीज़ें मिलेंगी, दूसरे को नहीं मिलेगी। बट कोऑपरेटिव गोल्स में मिलेगी तो सभी को मिलेगी, नहीं तो किसी को नहीं मिलेगी। मतलब वो तो एक, एक ही गोल पे काम कर रहे हैं ना कोऑपरेटिव उसमें। Cooperative goals is one in which each individual can attain their goal. हर कोई अपना गोल पालेगा। If other members of the group also attain the goal, अगर दूसरे मेंबर्स को भी उनका गोल मिल गया तो। Determinant of cooperation and competition. Reward structure, जो कोऑपरेटिव रिवार्ड है, cooperative reward structure is one in which there is a promotive interdependence. Each is beneficiary of the reward and reward is possible only if all contribute. अगर कोऑपरेटिव गोल है, Cooperation के साथ मिल रहा है, मतलब सारे ने मिलकर एक ही गोल पे काम किया है तो फ़ायदा सभी को होगा। ईच is beneficiary, हर एक को फ़ायदा होगा of the reward and reward is possibly only possible only if all contribute. अगर सभी ने मिलकर काम किया है तो गोल टारगेट ये पूरा हो गया है। अब टारगेट ये पूरा हो गया है, गोल अचीव हो गया, तो सभी को उसका फ़ायदा मिलेगा। ये एक रिवॉर्ड स्ट्रक्चर है। Competitive reward structure is one in which one can get a reward only if other do not get it. Competitive है मतलब उसमें से किसी एक को मिलना है तो एक को मिल गया, इसका मतलब दूसरे को नहीं मिलेगा।
Interpersonal communication, good interpersonal communication मतलब एक दूसरे से बातचीत करना, रिजल्ट इन Cooperation. अगर आप एक ही इंस्टीट्यूशन या एक ही प्लेस पर हैं या एक ही डिपार्टमेंट में हैं, कहीं भी कंपनी में कहीं भी, अगर उसमें उनके बीच में कम्युनिकेशन रहेगा तो Cooperation होने के चांस ज़्यादा है, कोऑपरेट करने के चांस ज़्यादा हैं। अगर कम्युनिकेशन ही नहीं है तो Cooperation का तो सवाल ही नहीं उठता। फिर एक दूसरे की हेल्प कैसे करेंगे अगर बातचीत ही नहीं होगी तो। कम्युनिकेशन फैसिलिटेट करता है, बढ़ाता है इंटरएक्शन, इंटरेक्शन एंड डिस्कशन। आपस में मिलना, डिस्कस करना, ये सब चीज़ें तभी होंगी जब कम्युनिकेशन होगा। तो रेसिप्रोसिटी हम पढ़ रहे हैं कि determinant of cooperation and competition. ये थ्री वर्ड स्ट्रक्चर हो गया। Interpersonal communication, reciprocity means that people feel obliged to return what they get. मतलब अगर हम किसी के साथ अच्छा कर रहे हैं तो सामने वाला भी कोशिश करेगा हमारे साथ अच्छा करने की, या कोई हमारे साथ अच्छा कर रहा है तो हम उसे उसके साथ अच्छा करने की कोशिश ही करेंगे, देने को अच्छा कुछ देने की कोशिश ही करेंगे। People feel obliged to return what they get. अगर मान लो हमारे साथ किसी ने बुरा किया तो बुरे वाली फीलिंग ही आएगी, फिर उसके साथ अच्छी करने की फीलिंग तो नहीं आएगी। तो ये वही चीज़ है कि हम वो ही वापस देंगे जो हमें मिलेगा। Initial cooperation may encourage more cooperation. अगर छोटा मोटा हम हेल्प करने की कोशिश करेंगे तो आगे जाके वो चीज़ें बड़ी हो सकती हैं। Competition may provoke more competition. अगर आपस में Competition करेंगे तो वो चीज़ें और कम बड़ी Competition के फॉर्म ले सकता है। तो मतलब शुरुआत जिस चीज़ से होगी आगे जाके वो चीज़ बड़ी होने के चांस हैं। मतलब हम जिस तरह का व्यवहार दूसरे के साथ रखेंगे दूस-, दूसरे से भी चांस यही होंगे कि वो भी हमारे साथ वैसा ही व्यवहार रखेंगे। तो यही है रेसिप्रोसिटी। नेक्स्ट है Social Identity. मतलब सोसाइटी में हमारी जो पोजीशन है उसके हिसाब से हमारी आइडेंटिटी है। Social identity is one's self definition. This self definition may include both personal attribute, हमारे पर्सनल करेक्टर कैसे हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि हम हार्ड वर्किंग हैं तो Social Identity हमारी हार्ड वर्किंग टाइप की है, हैप्पी गो लक्की टाइप है, मतलब जैसा चल रहा है ठीक है। और attributes which you share with others, कैसे हम दूसरों के साथ रहते हैं, तो ये हमारी आइडेंटिटी बनाते हैं सोसाइटी में। Sometime we, sometime we perceive ourself as unique individual and at other times we perceive ourself as member of group. मतलब कुछ चीज़ों में हम सबसे अलग हैं, कुछ चीज़ों में हम ग्रुप के साथ ग्रुप के मेंबर हैं, ये तो होना ही है। मतलब कुछ चीज़ें तो हमारी पर्सनल चीज़ें हैं कि पर्सनल करेक्टर है या पर्सनल लाइफ है, और हम एक यूनिक उसमें हैं। मतलब कुछ क्वालिटी हमारी अपनी यूनिक है जो हमें अलग बनाती है, और कुछ में हम एक मेंबर के, एक ग्रुप के मेंबर हैं।
Our personal identities derived from view of oneself as a unique individual and social identities. Personal identity मतलब हमारी जो यूनिक आइडेंटिटी है या यूनिक इंडिविजुअल के जो करेक्टर हैं वो, and social identity derive from the group, जिस ग्रुप के हम मेंबर हैं सोशल आइडेंटिटी वहाँ से हमारी डिराइव हो रही है। We perceive our self to be the member of are both important to us. देखो हमारी पर्सनल आइडेंटिटी भी है, एक सोशल आइडेंटिटी भी है। पर्सनल आइडेंटिटी हमारी जो, जो यूनिक है हर एक इंसान की अपनी अलग अलग, और जो सोशल आइडेंटिटी है वो उस ग्रुप की वजह से जिस ग्रुप का वो मेंबर है, तो ग्रुप के हिसाब से उसकी पहचान हो रही है और ग्रुप में वो जैसा रह रहा है वो उसमें इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। Social Identity प्रोवाइड करता है members with the shared set of value, belief and goals about themselves and about their social world. Social identity एक उसकी पहचान है सोशल वर्ल्ड में, जो उसके बारे में सब चीज़ें बता देती है। The group with which you identify, जिस ग्रुप के साथ आपकी पहचान होती है या जिस ग्रुप से आपकी पहचान होती है, आइडेंटिटी होती है, identify yourself, become the in group, तो मतलब वह उस, उस ग्रुप के आप मेंबर, तो मतलब in group, and others become the out group, और दूसरे ग्रुप आपके लिए बन जाते हैं फिर आउट ग्रुप। इन ग्रुप मतलब जिस ग्रुप के आप मेंबर हो, और उसके अलावा सारे group out group. Social identity place us, that is tells us what and where we are in the larger social context. Social identity हम, हमारा जो प्लेस है, जो जगह है सोसाइटी में या ग्रुप में, वो बताती है where we are in the large social context and thus help us to locate ourselves in society. मतलब हम सोसाइटी में कितनी जगह रखते हैं, कहाँ जगह रखते हैं, ये हमारी सोशल आइडेंटिटी से पता लगता है। Next, conflict. Conflict is a process in which either an individual or a group perceive. Conflict का मतलब ये है कि दो अलग-अलग विचार हैं जो दूसरे के अगेंस्ट हैं, या दो बात कर रहे हैं, दो ग्रुप या दो लोग आपस में ऐसी अलग-अलग उस पर खड़े हैं, अपोजिट उसमें खड़े हैं, अपोजिशन में हैं। तो conflict is a process in which either an individual or a group perceive that other have opposing interest. Individual हो सकता है या ग्रुप हो सकता है, मतलब दो इंडिविजुअल या दो ग्रुप आपस में उनके अपोजिंग इंटरेस्ट है, मतलब अपोजिट चीज़ों को लेके वो एक साथ खड़े हैं, मतलब अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू है उनके एक चीज़ को लेके।
मतलब कोई उसे कह रहा है गलत है और दूसरे उसी चीज़ को कह रहे हैं सही है, तो ये कन्फ्लिक्ट वाला हो गया। And both try to contradict each other, और दोनों ही एक दूसरे को अपनी बात समझाने की कोशिश करते हैं या काटते हैं, मतलब दोनों ही कहते हैं हम बेहतर या हम बेहतर, तो कन्फ्लिक्ट होगा। There is this intense feeling of we and other. Conflict खतरनाक वाली फीलिंग है, Competition से अगले स्टेप है ये कन्फ्लिक्ट। इसमें इंटेंस फीलिंग, तेज फीलिंग हो किसकी, we and other, हम और वो। तो इसमें ही मतलब ये कुछ ज़्यादा डीप चला जाएगा Competition, तो कन्फ्लिक्ट है। There is also a belief by both parties that the other will protect only its own interest. इसमें एक दूसरे पे भरोसा नहीं करते कन्फ्लिक्ट में, उन्हें लगता है कि ये अपना ही भला चाहेंगे, चाहे हमारे साथ कितना बुरा हो जाओ। और they also believe by both parties that the other will protect only its own interest. जो दूसरे हैं वो खुद का ही ध्यान देंगे, खुद के फ़ायदे की बात ही सोचेंगे। And their interest will not be protected, और हमारी जो भी चीज़ें हैं उनकी कोई परवाह नहीं होगी, इसलिए कन्फ्लिक्ट होते हैं, दूसरे भरोसा नहीं होता उसमें। There is not only opposition of each other but they also try to exert power on each other. मतलब एक दूसरे को पावर दिखाने की भी कोशिश करते हैं वो। Groups have been found to be more aggressive than individual. अगर कन्फ्लिक्ट इंडिविजुअल्स के बीच में, दो इंडिविजुअल्स के बीच में, तो ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है। अगर दो ग्रुप के बीच में है तो दिक्कत की बात है, फिर तो लड़ाई हो जाएगी। रीज़न फॉर कन्फ्लिक्ट, कन्फ्लिक्ट के रीज़न क्या हो सकता है? पहली बात तो ये है कि lack of communication and faulty communication by both parties, मतलब आपस में बातचीत ही ना करते हो तो एक दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू समझ ही नहीं पाएंगे। कम्युनिकेशन अगर नहीं होगा तो लड़ाई तो वैसे भी हो जाती है। तो कम्युनिकेशन की कमी के कारण भी कन्फ्लिक्ट हो सकता है। Lack of communication and faulty communication, मतलब बातों को सही ढंग से ना पहुंचा पा रहे हो तो। When members of a group compare themselves with member of another group, जब कंपैरिजन होगा तो कन्फ्लिक्ट होगा एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप के बीच में। A feeling that the other groups does not respect the norm of my group, इसमें अगर ये फीलिंग है कि ये हमारे जो नॉर्म्स हैं, जो वैल्यूज़ हैं, दूसरा ग्रुप उनकी परवाह नहीं करता या उसे डिसरेस्पेक्ट करता है, तो कन्फ्लिक्ट होंगे। Desire for retaliation for some harm done in the past, past में कोई लड़ाई झगड़ा हो गया, अब उसका बदला लिया जा रहा है। Biased perception are at the root of most conflict, मतलब गलत चीज़ों को समझ लेना, परसेप्शन गलत रख लेना, तो कन्फ्लिक्ट होगी। सोच लेना कि ये तो ऐसे ही होते हैं, मतलब खुद ही मान बैठना कि ये गलत ही होंगे।
Groups compete over scarce resource, अगर रिसोर्स कम है तो उसके लिए Competition होगा। ये क्यों होगा कि both material resources and social resource, मतलब हर किसी को वो सब चीज़ें चाहिए तो हर कोई अपने आप को सुपीरियर दिखाने की कोशिश करेगा, तो हर ग्रुप एक बेहतर दिखाने की कोशिश करेगा। इस चक्कर में वो दूसरे को के साथ गलत भी कर सकता है। तो ये वजह हो सकती है कॉन्फ्लिक्ट की। कम्युनिकेशन ना हो, आपस में बातचीत ना हो, ढंग से पता ना चले, ग्रुप एक दूसरे से को कंपेयर करें, एक दूसरे के नॉर्म्स की रेस्पेक्ट ना करें, पास्ट में कुछ हो गया हो तो उसे लेके बैठे हों, परसेप्शन ही गलत रख रहे हो आप उसके बारे में, अगर कुछ भी रिसोर्स हैं तो उसके लिए Competition है या उसमें कुछ बेहतर पाने की कोशिश है, जिसके लिए ये कन्फ्लिक्ट हो सकते हैं। Most conflict begin in the mind of man then go to the field, मतलब कन्फ्लिक्ट पहले दिमाग के ऊपर जाए, बाद में हकीकत में दिखाई देते हैं। Conflict can be structural, group और individual. Structural condition include high rate of poverty, मान लो पॉवर्टी है, इकोनॉमिक क्राइसिस, सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, inequality है, लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, तो कन्फ्लिक्ट होंगे। Research on group level factors shown that social identity, realistic conflict between groups and resource and art, unequal power relation between group over resource, unequal power relation between groups led to escalation of conflict. मतलब चीज़ें कम हैं, लोग ज़्यादा हैं, Competition है तो कन्फ्लिक्ट आएगा ही आएगा। नेक्स्ट है क्या कंसिक्वेंस होंगे या जो ग्रुप है उसमें कन्फ्लिक्ट होने के क्या रिजल्ट हो सकता है। Communication between the groups become poor, conflict है तो आप इसमें बातचीत क्यों करेंगे, बातचीत नहीं करेंगे तो ट्रस्ट, ट्रस्ट जो है वो ख़त्म हो जाएगा, लैक ऑफ ट्रस्ट होगा, एक दूसरे पर भरोसा नहीं करेंगे। Each side try to increase its own power and legitimacy, अपने खुद की पावर बढ़ाने की कोशिश करेगा हर group. Next conflict resolution strategy, किस स्ट्रेटेजी को फॉलो करके आप कन्फ्लिक्ट को रिजोल्व कर सकते हो। Conflict can be reduce if we know about their cause, अगर हमें पता हो किस लिए कन्फ्लिक्ट है तो रिजोल्व करने की कोशिश की जा सकती है। पहला इंक्रीजिंग इंटरग्रुप कॉन्टैक्ट, एक मतलब ग्रुप्स के बीच में कॉन्टैक्ट बढ़ाओ। Conflict can be reduced by increasing contact between the group. Groups के बीच में अगर कॉन्टैक्ट हो रहेंगे, आते जाते रहेंगे, मिलते जुलते रहेंगे, बातचीत होते रहेंगे तो कन्फ्लिक्ट कम होंगे। अल्टरिंग परसेप्शन, परसेप्शन जो बना हो उसे चेंज करने की कोशिश की जाए। Conflict can be reduce by altering perception, मतलब पहले से सोच बैठे ना ये तो सब ऐसे ही है, तो थोड़ा ना समझाओ कि सब कुछ ऐसा ही नहीं होता।
तो भी एक दूसरे की वो परवाह करेंगे। प्रमोटिंग कर, प्रमोट करो एम्पैथी फॉर अदर्स, दूसरे फीलिंग को भी समझो, तो इस तरह से कन्फ्लिक्ट कम हो गए। Respect for other groups norms, other जो दूसरा ग्रुप है उसके नॉर्म्स, उस ग्रुप के नॉर्म्स हैं, वैल्यूज़ हैं, तो उनकी भी रेस्पेक्ट करो। नहीं करते हो तो दूर रहो, बट कन्फ्लिक्ट की ज़रूरत नहीं है। जिस कम्युनल राइट तो इसी बेस पर होते हैं। Communal riot between different groups have taken place because of insensitivity. उन्हें लगता है कि ये हमारे ग्रुप्स की वैल्यू नहीं करते टाइप, मतलब रेस्पेक्ट नज़र नहीं आते उनके नॉर्म्स उसमें, बिहेवियर में नॉर्म्स को लेके तो कॉन्फ्लिक्ट होते हैं। अगर नॉर्म्स को दूसरे ग्रुप के जो नॉर्म्स हैं उन्हें रेस्पेक्ट दी जाएगी तो कॉन्फ्लिक्ट नहीं होंगे। Next, structural solution. Conflict can also be reduced by redistributing the societal resource according to the principle based on justice. Some of these are equality, मतलब जो भी रिसोर्सेज हैं, रिसोर्स हैं उन्हें इक्वलिटी के बेस पे डिस्ट्रीब्यूट करो, सबको चीज़ें मिलनी चाहिए। नीड, जितनी ज़रूरत है उतनी मिलनी चाहिए। एंड इक्विटी, एंड जिस जो मेंबर जितना कंट्रीब्यूट कर रहा है उसे उतनी दे दो। Redrawing group boundaries. Group come to perceive themselves as belonging to a group. Groups come to perceive themselves as belonging to a common group. Group की बाउंड्री रीड्रॉ करनी है। इंट्रोडक्शन ऑफ सबऑर्डिनेट गोल्स। देखो तो अगर दो तीन गोल बना दिए जाएंगे तो हर एक ग्रुप के गोल को बांट दो, तो Competition ना कन्फ्लिक्ट कुछ होगा ही नहीं, तो सारे ग्रुप मिलके काम करेंगे फिर। Next, negotiation. Negotiation refers to the reciprocal communication so as to reach an agreement in situation in when there is a conflict. मतलब एक दूसरे को समझाओ, बातचीत करो, अगर कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन है तो उसे ख़त्म करने की कोशिश करो थ्रू नेगोशिएशन।